नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज मैं आप लोग को बताऊंगा कि Goggle pay account kaise banate हैं, कैसे किसी को पैसा गूगल पे से ट्रांसफ़र करते हैं, कैसे रिसीव करते हैं, कैसे बैंक में बैंक अकाउंट नंबर ऐड करते हैं, सब कुछ इस वीडियो में देखने वाला है। ये वीडियो पूरा देख लेंगे तो आपको दूसरा वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं है। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से गुजारिश होगा यार, जो लोग भी चैनल में नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूले, क्योंकि इस चैनल पे ऐसा ही वीडियो कंटिन्यूअस मिलने वाला है। तो चलिए वीडियो बड़ा नहीं करते, स्टार्ट करते हैं और आपको दिखाते हैं कि Goggle pay account का यूज कैसे करना है, उसे इंस्टॉल कैसे करना है, सब कुछ आपको इस वीडियो में दिखेगा। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
तो सबसे पहले क्या करना आपको Goggle pay आपको अपना इंस्टॉल कर लेना है प्ले स्टोर में जाके। तो चलिए मैं भी अपना Goggle Pay play Goggle Pay यहाँ से सर्च करके डाउनलोड कर लेता हूँ। तो आपको लिखना है Goggle pay, Goggle pay लिख देना है, इसको सर्च में डाल देना है दोस्तों। देखिए ये आ गया। ये आपको क्या करना है, अनेबल कर देना है। आपको डाउनलोड, आपके पास डाउनलोड होगा तो डाउनलोड कर लेना है, डाउनलोड नहीं होगा तो आपको, अगर डाउनलोड होगा तो ठीक है, अगर डाउनलोड नहीं होगा तो डाउनलोड कर लेना। अब मैं इसको ओपन कर लेता हूँ दोस्तों। ये देखिए अब सबसे फर्स्ट क्या होगा, आपको अब डाउनलोड हो गया, फर्स्ट प्रोसेस होगा, इसी जगह आपको अपना मोबाइल नंबर डाल देना है, जो भी मोबाइल नंबर है दोस्तों उसी से वो मोबाइल नंबर का प्रोसेस करेगा। इसको कंटिन्यूअस कर देना है। कंटिन्यूअस करने के बाद एक्सेप्ट एंड कंटिन्यूअस कर देना है, एक्सेप्ट एंड कंटिन्यूअस कर देना है। अब ये देखिए वेरीफाई पहले करेगा कि इस नंबर पे बैंक वगैरह है कि नहीं, या जो भी हो, पहले मोबाइल नंबर वो वेरीफाई कर लेगा। बैंक अकाउंट होगा तो भी, बैंक में नंबर होगा तो भी, नहीं होगा तो भी। अब एक मैसेज आएगा वो ऑटोमेटिकली ले लेगा। ये देखिए फर्स्ट प्रोसेस हमारा हो गया दोस्तों गूगल पे का। अब नेक्स्ट प्रोसेस आपको बताते हैं। अब देखिए यहाँ पे एक बैंक ऑलरेडी ले रहा है, एक्सिस बैंक, जो कि ऑलरेडी इसको दिख रहा है कि ये बैंक है। अगर यहाँ से करना चाहूँ तो यहाँ से भी कर सकता हूँ, अगर not now करना चाहूँ तो मैं आपको नया प्रोसेस दिखा देता हूँ कैसे आप अलग से कर देते हैं। मान लीजिए आपके पास ऑप्शन नहीं आ रहा, इसको not now मैं कर देता हूँ और पूरा आपको दिखाता हूँ कि पहले गूगल पे में ऐड अकाउंट कैसे करते हैं। देखिए एक्टिवेट बैंक अकाउंट, पहले आपको क्या करना होगा, गूगल पे में अगर किसी को पेमेंट वगैरह करना, भेजना है, लेना है, जो भी करना हो, तो आपको सबसे पहले अपना बैंक अकाउंट एक्टिवेट करना पड़ेगा, क्योंकि बैंक अकाउंट से ही फेस पेमेंट आएगा और पेमेंट जाएगा। तो यहाँ पे एक्टिवेट बैंक अकाउंट करना है। अब यहाँ पे आपको वेरीफाई नंबर देखना कर रहा है, एक्टिवेट बैंक अकाउंट कर रहा है। यहाँ पे अब ऑप्शन आएगा कि किस बैंक को आपको एक्टिवेट करना है। देखिए मेरा एक्सिस बैंक ऑलरेडी ऐड हो गया। अब मुझे कुछ और बैंक भी ऐड करना है तो वो भी ऑप्शन आपको दिखेगा, वो भी इसी जगह दिख जाएगा। चलिए दिखाता हूँ आपको कि बैंक अकाउंट कैसे ऐड करते हैं। सबसे फर्स्ट स्टेप मेरा तो ले लिया, लेकिन मैं आपको भी दिखा दूँ किस तरीके से बैंक अकाउंट को ऐड करना है। यहाँ पे क्लिक करता हूँ, यहाँ पे देखिए दिखेगा, मुझे लग रहा है प्रोफाइल पे।
देखिए ये है ना बैंक अकाउंट, ये इस पर आपको ये सारा कुछ देख रहे हैं ना, एक्टिवेट का ऑप्शन आ गया। ये देखिए यहाँ पे देखिए पूरा बैंक एक मेरा ऑलरेडी ऐड हो गया, वो आ गया। अब ऐड अनदर बैंक अकाउंट करना है तो यहाँ पे ऐड बैंक अकाउंट, अब देखिए यहाँ पे ऑप्शन आ गया। अगर ऑप्शन नहीं आ रहा तो यहाँ पे सर्च भी करके आप देख सकते हैं, जो भी बैंक सर्च कर, वो डालना हो आपको डाल सकते हैं। तो चलिए मैं अपना एच डी एफ सी भी डाल देता हूँ, एक और बैंक का अकाउंट डाल देता हूँ। ये देखिए फंडिंग करने लगा, इम्प्रूव your payment experience. देखिए दूसरा भी अकाउंट मेरा ऑटोमेटिक, क्योंकि मेरे ही मोबाइल नंबर पे सब कुछ है, मेरा अकाउंट नंबर मेरे मोबाइल नंबर पे इसी नंबर पे है, इसलिए ऑटोमेटिक ये ले ले रहा है। अगर मोबाइल नंबर इस अकाउंट में नहीं होता तो नहीं लेता। तो सब कुछ हो गया। ये फर्स्ट प्रोसेस मेरा हो गया कि मैंने अपना बैंक अकाउंट दोनों ऐड कर लिया। अब सेकंड प्रोसेस बताता हूँ कि इससे अगर फ़ोन नंबर पे अगर भेजना चाहें तो ये देख सकते हैं फ़ोन नंबर है, पे कॉन्टैक्ट पे करना चाहे पे कॉन्टैक्ट है, ये सारा कुछ यहाँ पे देख सकते हैं। बैंक में अकाउंट पैसा वगैरह ट्रांसफ़र करना चाहिए है, U P I D number ये है, सेल्फ ट्रांसफ़र ये है, पे बिल्स, मोबाइल रिचार्ज वगैरह सब कुछ दिखेगा। यहाँ पे और भी चीज़ें हैं, जैसे यहाँ पे देखिए, अब इसको मैं बी वॉल कर देता हूँ, पहले आपको दिखाता हूँ। देखिए आप अपना मोबाइल रिचार्ज कर सकते हैं, इलेक्ट्रिसिटी बिल भर सकते हैं, D T H cable, FASTag वगैरह सब कुछ कर सकते हैं। यहाँ से गैस सिलेंडर भी बुक कर सकते हैं। देख रहे हैं ना, ये सारा ऑप्शन इसमें दे रहा है। बी वॉल पे कर देंगे तो सारा कुछ यहाँ पे दिखेगा। ये देखिए ये सारा कुछ इंश्योरेंस वगैरह सब कुछ दे रहा है, जो भी आप करना चाहे वो सारा कुछ यहाँ से कर सकते हैं। देख रहे हैं ना, सारा कुछ लोन वगैरह सब कुछ यहाँ पे ऑप्शन दे रहा है। पहला तो फैसिलिटी ये है कि आप ए टू से लेके जेड तक यहाँ पे कर सकते हैं। दूसरा चीज़ अब आपको बता देता हूँ कि अगर किसी को पेमेंट करना हो तो स्कैन करना हो तो ये देख सकते हैं, यहाँ से स्कैन करेंगे, ये देखिए ओनली this time, ये देखिए स्कैन, ये देख रहे हैं ना, ये स्कैनिंग का ऑप्शन है, ये स्कैन करके आप पेमेंट कर सकते हैं। अब अगर कॉन्टैक्ट पे पे करना है तो कॉन्टैक्ट पे पे करेंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे, जिस भी जिसको भी आपको पेमेंट करना हो आपको उसको पेमेंट, जैसे मान लीजिए मैं इनको अगर पेमेंट करना चाहूँ, देखिए पे, यहाँ पे पे या मैसेज एक डाल दूंगा कि आपको पैसा भेज रहा हूँ और रिक्वेस्ट अमाउंट डालूंगा, पे करूँगा, ऑटोमेटिक हो जाएगा। तो ये पे चलिए मैं करता हूँ। अब यहाँ पे देखिए जो भी अमाउंट होगा वो करेगा। अब यहाँ पे नेक्स्ट करता हूँ, नेक्स्ट करने के बाद जैसे ही पे करूँगा वो यूपीआई आपका पिन मांगेगा, ऑटोमेटिक इनके अकाउंट में पैसा चला जाएगा। दोस्तों ये देख सकते हैं, ये हो गया। अब इसके, इसको करने के बाद सब कुछ कर लेंगे, जो भी चीज़ें हैं आप जो भी करना चाहें वो सारा कुछ कर सकते हैं। सेल्फ अकाउंट में अगर ट्रांसफ़र करना चाहें, सेल्फ अकाउंट में देखिए अब ये यहाँ पे मेरा दो अकाउंट है। अब मुझे अगर पैसे ट्रांसफ़र करने हैं तो फर्स्ट वो होगा, देखिए इसमें प-, पैसे ट्रांसफ़र करने हैं। अब इसको क्या करना है, अब जिस, जिस भी बैंक को अगर इसको ट्रांसफ़र करना है तो इसको, अगर इसमें ट्रांसफ़र करना है तो इसमें, जिसमें भी ट्रांसफ़र करना है आपको वो अकाउंट आपको ट्रांसफ़र कर लेना है। यहाँ पे देख सकते हैं select bank account to transfer from, मतलब ऊपर वाले से ट्रांसफ़र होगा, इस वाले बैंक में पैसा जाएगा। अब अगर उल्टा करना हो तो एच डी एफ सी क्या करना है, एक्सिस बैंक को ऊपर कर लेना है, नीचे एच डी एफ सी को कर लेना है। अब एक्सिस बैंक से एच डी एफ सी में ट्रांसफ़र होगा। नेक्स्ट जैसे ही करूँगा, जो भी अमाउंट डालेंगे, अमाउंट डालने के बाद चलिए मैं पाँच सौ रुपये डाल देता हूँ। अब इसको नेक्स्ट कर लेता हूँ, जो भी लिख दूँ। अब इसको next transfer now, yes continue कर देता हूँ। देखिए ऑन अलाउ। अब यहाँ पे मेरा यूपीआई पिन मांगेगा, बिना पिन के आपका अकाउंट मतलब ट्रांसफ़र पैसा नहीं होगा। अभी देखिए पिन मांगने लगा, अगर मैं जैसे ही पिन डाल दूंगा ये मेरा पेमेंट ट्रांसफ़र मेरे अकाउंट में हो जाएगा। तो पिन ये मांगेगा। और सबसे बड़ी बात, सबसे सेफ है गूगल अकाउंट, कहीं से भी हैकिंग वगैरह नहीं हो पाता दोस्तों। तो ये सारा कुछ है, यहाँ से मोबाइल नंबर और जो भी सब कुछ जो भी करना चाहे कर सकते हैं। तो इसी तरीके से करना है आपको। यहाँ पे देखिए चेक बैलेंस का भी ऑप्शन आ रहा है, यहाँ से बैलेंस भी चेक कर सकते हैं जिस कंपनी का। मान लीजिए चलिए इसका बैंक अकाउंट चेक करना है तो पिन डालने के बाद आपको चेक करना होगा, आप चेक कर सकते हैं। ठीक है, तो पी I D का पिन आपको बनाना होगा, जो भी आप जब नया होगा तो ऑप्शन आएगा, वो पिन आपको बना लेना है। या फिंगर से होगा तो फिंगर से कर सकते हैं। पिन छः सिक्स डिजिट का पिन चाहिए, वो पिन आपको बना ले। यहाँ पे आपको सब कुछ कर लिया, उसके बाद क्या करना, आपको लॉग आउट जरूर कर लेना है। यहाँ पे आने के बाद सेटिंग में जाना है, सेटिंग में जाने के बाद ये देखते हैं लॉग आउट का ऑप्शन आ रहा है, इस पर आपको लॉग आउट कर लेना है। बाकी यहाँ पे डिटेल पर्सनल इन्फॉर्मेशन वगैरह सारा कुछ यहाँ से देख सकते हैं। इसको साइन आउट जरूर करना है दोस्तों, ऐसा नहीं कि आपको साइन आउट नहीं करना है, साइन आउट करना है। जब भी आपको ज़रूरत पड़े वहाँ से आप लॉग इन कर लेंगे दोस्तों। तो आशा करता हूँ दोस्तों वीडियो आप लोग को समझ में आ गया होगा। समझ में लाइक करिएगा, चैनल में चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए हर हर महादेव।